सूर्य सूर्य की रेखा, ये सबसे प्रबल है और ये बहुत यूनिक है। ये पूरी दुनिया में मैं कहूँ तो ओनली टेन परसेंट लोगों के हाथ में सूर्य की रेखा प्रबल दिखेगी आपको। छोटी मोटी सूर्य की रेखा हर किसी के हाथ में दिख जाएगी जो हृदय रेखा से ऊपर की ओर जाती है, इस तरह से या इस तरह से, ठीक है। लेकिन जो प्रबल सूर्य की रेखा है उसकी शुरुआत राहु क्षेत्र से हो या जीवन रेखा से हो, ये जीवन रेखा सीधी यहाँ से सूर्य की रेखा शुरू हो या राहु क्षेत्र से यहाँ से सूर्य की रेखा शुरू हो, तो ऐसे लोगों को सडनली अचानक से नेम फेम मिल जाता है। आज के डेट में देखेंगे कुछ लोग सोशल मीडिया में आते ही इतने फेमस हो जाते हैं, कुछ एक दो वीडियो में ही इतने ज्यादा वायरल हो जाते हैं कि बस उनका डिमांड ही बढ़ जाता है। सूर्य पर्वत पर जाने वाली स्वतंत्र रेखा को सूर्य रेखा कहते हैं। ये रेखा हथेली पर कहीं से भी आरंभ हो सकती है, जीवन रेखा से, भाग्य रेखा से, मंगल पर्वत से, मस्तिष्क रेखा से या मंगल के मैदान से। देखो जो अभी बात मैंने कही तीन चार जगहों से, अब यहाँ पर एक एक करके मैं बताता हूँ। अगर जीवन रेखा से निकले, जीवन रेखा से निकल के जा रही हो तो सरकार द्वारा अवार्ड मिलना, सरकारी नौकरी का मिलना या सरकार द्वारा बेनिफिट होना, ठीक है। और इस वजह से ऐसे लोग अच्छे साहित्यकार होते हैं, इनको कर्म से, अपने कर्मों से इनको अवार्ड मिलता है। अगर भाग्य रेखा से जाती हो इस तरह से, ऐसा, ऐसे व्यक्ति को नेम फेम बहुत मिलता है, या फिर ऐसा व्यक्ति राजनीति में जाता है, ठीक है, राजनीति में इन्वॉल्व होता है, सरकारी नौकरी मिलने की संभावना रहती है, सरकारी नौकरी करने के बाद नौकरी छोड़कर फिर राजनीति ज्वाइन करते हैं। या अच्छे आर्टिस्ट होंगे जो काफी जो है कम उम्र में ही उनको फेम, नेम फेम मिल जाएगा। मस्तिष्क रेखा से निकले, ठीक मस्तिष्क रेखा के ऊपर से निकले तो किस कोई ऐसा काम वो करेंगे जिसमें दिमाग का प्रयोग होगा, बहुत अच्छा मेंटल गेम खेलेंगे और जहां पर इनको एकदम से सक्सेस और नेम फेम मिल जाएगा, ठीक है। और अगर मंगल के क्षेत्र से, यानी मंगल के क्षेत्र मतलब, अम, अ, ये वाला जो हिस्सा है, यहाँ तो ये आ गया राहु वाला हिस्सा, इस तरह से ये राहु वाला क्षेत्र यहाँ से गया तो अचानक फेम थोड़ा सा ऊपर यानी मस्तिष्क रेखा से थोड़ा सा नीचे से शुरू होता हो तो ऐसे व्यक्ति को मंगल के मैदान से निकलने वाले रेखा ऐसे व्यक्ति को प्रॉपर्टी दिलाती है। प्लस ये जो बाई मंगल की स्थिति है, यहाँ से भी कोई रेखा निकलती हो या यहाँ से भी अंदरूनी मंगल से कोई रेखा निकल के सूर्य पर्वत की ओर जा रही हो तो ये प्रॉपर्टी दिलाने में काफी हेल्प करता है। ऐसे लोगों के पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज रहने की पॉसिबिलिटी होती है।
पर सर ये रेखा एकदम सीधी होनी चाहिए ना।
सीधी होनी चाहिए, कई बार ऐसी भी होती है, थोड़े से बड़बड़ जैसे टुकड़ों में जाती है, ऐसे गई है, फिर इसके बगल से ऐसे गई है, फिर ऐसे जाते हुए जाती है। तो ऐसे व्यक्ति तो भी काम करेगा, लेकिन ऐसे व्यक्ति को क्या क्षणे क्षणे मतलब कुछ कुछ दिनों तक वो काफी फेमस रहा, फिर बीच में गैप हो गया, फिर उसके बाद फिर से वापस फेम आया, इस तरह से चलेगा वो।
तो तो भी Okay sir.
हम्म।